पिछला जो लेक्चर था Chapter 1 का, Chemical Reaction and Equation, उसमें हमने सब कुछ तो पढ़ लिया था, लेकिन कुछ चीज़ें छूट गई थी, तो हम उसको अलग से कवर कर लेते हैं। जैसे कि Reduction and Oxidation जो था वो हम पिछले लेक्चर में नहीं पढ़ पाए थे, किसी तरह से छूट गया था वो, तो उसको हम लोग देख लेते हैं। सबसे पहले देखते हैं डेफिनेशन Oxidation और Reduction का। Oxidation किसको बोलते हैं? Oxidation में जो है, अगर किसी कंपाउंड में Chemical Reaction के दौरान अगर ऑक्सीजन जो है वो ऐड हो जा रहा है, या फिर हाइड्रोजन जो है वो उससे निकल जा रहा है, या फिर इलेक्ट्रॉन जो है किसी कंपाउंड के ऊपर आ जा रहा है, उसमें इलेक्ट्रॉन ऐड हो रहा है, इन तीनों सिचुएशन को हम लोग बोलते हैं Oxidation. और Reduction किसको बोलते हैं? इसका डायरेक्ट अपोजिट है। अगर ऑक्सीजन जो है किसी कंपाउंड से Chemical Reaction के दौरान निकल जा रहा है, उससे रिमूवल हो, उसको रिमूव हो जा रहा है, या फिर ऑक्सी हाइड्रोजन जो है वो उसमें ऐड हो रहा है, या फिर इलेक्ट्रॉन जो है वो रिमूव हो रहा है, इन तीनों केसेस में से अगर कुछ भी हो रहा है तो इसका मतलब है कि उस Chemical Reaction के दौरान उस कंपाउंड का जो है Reduction हो रहा है। ऐसा समझ में नहीं आया होगा, हम उसको एग्जाम्पल से समझेंगे तभी हम ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ पाएँगे। इसके लिए मैंने क्या कर रखा है कि हम लोग कलर कोडिंग के हिसाब से चलेंगे। अगर रेड कलर है, अगर कोई रेड कलर मैंने जिसको जहाँ पे लगाया वो जो है Oxidation होगा, और अगर ब्लू कलर हमने लगाया, ब्लू अगर है तो इसका मतलब है कि Reduction है। ठीक है, हम लोग देखते हैं, पहला एग्जाम्पल हम लोग देख लेते हैं। ये है F E two O three और ये एल्युमिनियम, और इससे बन रहा है एल टू ओ थ्री और एफ ई अलग से। ठीक है, तो हम लोग देखते हैं कि इसमें से आयरन को सबसे पहले देखते हैं। आयरन जो था यह है F E plus, F E two plus होगा यहाँ पे, एफ ई थ्री प्लस होगा। ठीक है, अब हम देखना चाह रहे हैं कि एफ ई थ्री जो है राइट साइड में जब आया है तो एफ ई थ्री जो है वो क्या बन गया है, एफ ई थ्री से एफ ई जीरो बन गया है। इसका मतलब है कि इसमें जो है इलेक्ट्रॉन जो है वो ऐड हुआ है। हाँ, इसमें जो अपना आयरन था उसमें जो है कि वो जो है उसमें इलेक्ट्रॉन ऐड हुआ है, तभी जो है एफ ई बन गया है। इसमें जो तीन चार्ज था वो खत्म हो गया, इलेक्ट्रॉन तीन इलेक्ट्रॉन इसने गेन किए हैं। इस अगर इलेक्ट्रॉन जो है एडिशन हुआ है इसमें इलेक्ट्रॉन का, इसको हम लोग क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे ऑक्सीड Oxidation. तो Oxidation के हमने क्या बोला था, रेड कलर लगाएँगे, तो इसको मैंने रेड कलर लगा दिया। ठीक है, अब हम लोग देखते हैं ऑक्सीजन का क्या हुआ है। ऑक्सीजन को हम लोग नहीं देखते, ऑक्सीजन तो ऐड होता है या फिर रिमूव होता है, ऑक्सीजन को हम लोग छोड़ देते हैं। अब हम लोग देखते हैं एल्युमिनियम को।
एल्युमिनियम का क्या हुआ है, एल्युमिनियम तो यहाँ पे न्यूट्रल है, तो एल्युमिनियम जो है वो ए एल नॉट है यहाँ पे, ठीक है। इधर साइड क्या हो गया है, एल्युमिनियम के ऊपर थ्री चार्ज लग गया है, तो एल्युमिनियम ने क्या किया है, एल्युमिनियम ने इलेक्ट्रॉन को जो है लूज किया है। इसका मतलब है इलेक्ट्रॉन जो है एल्युमिनियम जो है उसका Reduction हुआ है, तो हमने उसको रेड कलर से, ब्लू कलर से लगा दिया। Reduction वाला जो है ब्लू कलर हो गया और जो Oxidation वाला था उसको मैंने रेड कलर से कलर कर दिया। अब मैं एक चीज़ और बता देता हूँ यहाँ पे, अगर किसी एलिमेंट का जो है वो Oxidation हो रहा है, इसका मतलब है कि वो रिड्यूसिंग एजेंट है, रिड्यूसिंग एजेंट, ठीक है। अगर किसी एलिमेंट का Oxidation हो रहा है तो इसका मतलब वो रिड्यूसिंग एजेंट है, और किसी चीज़ का अगर Reduction हो रहा है इसका मतलब है कि वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ठीक है। तो ये जो है हमारा फंडा है। ये डेफिनेशन अलग से आपको ऑक्सीडेज ऑक्सीडाइजिंग एजेंट और रिड्यूसिंग एजेंट जो है उसका डेफिनेशन याद रखना है। जो चीज़ जो है जिसका Oxidation हो रहा है वो रिड्यूसिंग एजेंट है और जिसका Reduction हो रहा है वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ठीक है। तो हम लोग नेक्स्ट एग्जाम्पल पे चलते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल में क्या है, ये जिंक है। जिंक जो है इधर जा करके जिंक प्लस बन जाता है, इसका मतलब है कि ये इलेक्ट्रॉन जो है इससे रिमूव हो रहा है, ठीक है। इलेक्ट्रॉन अगर रिमूव हो रहा है तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब हुआ कि इसका Reduction हो रहा है, Reduction हो रहा है, इसलिए हम लोग क्या करेंगे, इसको ब्लू कलर से लगा देंगे, यहाँ पे ब्लू कलर लगा देंगे, ठीक है। यहाँ पे हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन के ऊपर एक इलेक्ट्रॉन नहीं है, एक इलेक्ट्रॉन इसके पास डेफिसिट है, तो इधर साइड जो है इसमें इलेक्ट्रॉन जो है एक इलेक्ट्रॉन जो है हाइड्रोजन के ऊपर ऐड हो गया है, इसका मतलब इसका Oxidation हुआ है, Oxidation हुआ है तो हमने वहाँ पे रेड कलर लगा दिया। तो हम इसको लिख दे, लिख भी देते हैं यहाँ पे, ये जो है Reduction हो रहा है इसका, इसको हम लोग लिख देते हैं ब्लू कलर से ही, आ, ये हो गया Reduction, और ये रेड कलर से हमने लगाया कि इसका हो रहा है Oxidation, Oxidation, ठीक है। ये हो गया। आ, मैंने बताया ही था आपको जिसका Oxidation हो रहा है वो हो गया रिड्यूसिंग एजेंट और जिसका Reduction हो रहा है उसका वो हो गया ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, ठीक है। तो अब हम लोग देख लेते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल को। इस एग्जाम्पल में जो है आयरन जो है इस पर अभी प्लस थ्री चार्ज है और यहाँ पर जाकर के जीरो चार्ज है आयरन के ऊपर, इसका मतलब क्या हुआ, इसका Oxidation हो गया है, इसमें इलेक्ट्रॉन जो है ऐड हुआ है, तो ये हो गया ऑक्सीडाइजिंग, Oxidation हो गया, Oxidation हो गया। और कार्बन जो है ये जो है इलेक्ट्रॉन, इसके अंदर से इलेक्ट्रॉन निकल रहा है, तो इसका मतलब क्या हो गया, ये हो गया अपना रिड्यूसिंग एजेंट, Reduction हो गया इसका।
और जिसका Oxidation होता है वो रिड्यूसिंग एजेंट होता है। यहाँ पे मुझे ब्लू कलर से लगाना चाहिए था असली में, ठीक है, हो गया ऐसा। फिर हम लोग देखते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल को। ये जो एक दो एग्जाम्पल है ये आप लोग खुद से कर लीजिए। इसमें देख लीजिए कि कौन सा जो है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, कौन सा रिड्यूसिंग एजेंट है, किसका जो है Oxidation हो रहा है और किसका Reduction हो रहा है। इसमें चार आंसर, चार चीज़ें आपको आंसर करनी है। एक तो Reduction किसका हो रहा है, Reduction किसका हो रहा है वो इसमें भरिए। Oxidation किसका हो रहा है उसको आप इसमें भरिए। इसके बाद ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन सा है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन सा है और रिड्यूसिंग एजेंट कौन सा है, रिड्यूसिंग एजेंट कौन सा है, ये आपको इस डब्बे में भरना है, ठीक है। इस तरह से आपको ये चार चीज़ें जो है वो आंसर करना है, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे कि किसको कौन ऑक्सीडाइज कर सकता है और किसको कौन रिड्यूस कर सकता है। ये जो है आ, ये एक चार्ट है, इसमें जो है कि बहुत सारे जो आयंस हैं इसका ऑक्सीडाइजिंग कैपेसिटी और Reduction कैपेसिटी जो है इसमें दिया हुआ है, ठीक है। तो आप देखिए कि ये जो ऊपर जा रहा है lithium plus, magnesium plus, magnesium minus two, magnesium minus two, plus two, magnesium plus two, ये सारी चीज़ें चीज़ें हैं, ये सब है कि किस कौन सी चीज़ें कितना ज़्यादा ऑक्सीडाइजिंग, कितना स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ठीक है। और ये जो है रिड्यूसिंग एजेंट, उसका अपोजिट जो है वो यहाँ पे दिया हुआ है। तो इसके इस इस टेबल का कभी कभी काम में आ जाता है जब हम लोग Oxidation और Reduction वाले रिएक्शन के साथ हम लोग काम कर रहे होते हैं, तो ये हमेशा काम में आता है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा Oxidation और Reduction जो रिएक्शन है उसके बारे में हम लगभग सब कुछ पढ़ लिया है। अब इसको ज़्यादा से ज़्यादा आपको प्रैक्टिस करना है, ठीक है। Thank you, धन्यवाद। हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।